अमरीकी रियासाद मिशिगन के अस्पताल में एक शखस ने मुसल्मान लड़की को तशद्द का निशाना बना डाला लड़की हिजाब पहने अस्पताल एमर्जंसी काउंटर पर खड़ी थी कि पीछे से अमरीकी ने आकर उसे मारना शुरू कर दिया अमरीका में मजहबी मुनाफरत अमरीकी रियासाद मिशिगन के हॉस्पिटल में एक शखस ने 19 साला मुसल्मान लड़की को तशद्द का निशाना बनाया लड़की हिजाब पहने हॉस्पिटल एमर्जंसी के काउंटर पर खड़ी थी और कुछ मालूमात ले रही थी कि पीछे से एक अमरीकी शखस ने आकर उसे मारना शुरू कर दिया पुलिस ने 57 साला अमरीकी शखस को पकड़ कर पुलिस के हवाले कर दिया मुस्लिम लड़की ने हॉस्पिटल के खिलाब भी मुकदमा दर्श करा दिया हॉस्पिटल इंतजामिया ने हमला आवर को रोकनी के खातर खुआ इंतजामात नहीं किये दूसरी जानी मुतासरा लड़की के वकील का कहना है कि उनके मौकल का इतमाद बिलकुल तूट चुका है वो हर वक्त खौफज़ता रहती है उन्हें यही लगता है कि अभी कोई पीछे से आकर उन्हें मानने लगेगा